आज मैं आप लोगों के लिए paneer mix veg paratha की रेसिपी लाई हूँ। उसके लिए गाजर को और प्याज को मैंने ब्लेंडर में डाल के चला लिया था। पनीर को भी इसी में डाल करके मैंने चला लिया था। अब इसमें मैंने हरा धनिया भी काट के डाल दिया, जीरा डाल दिया है, गरम मसाला डाल दिया है, थोड़ा ज़्यादा गरम मसाला डाला है, काली मिर्ची डाली है, काला नमक डाला है और मैंने वाइट वाला सॉल्ट भी डाला था, थोड़ी सी लाल मिर्ची भी डाल दी है और इन सबको मिला करके मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए हमारा मसाला जो है बनके तैयार है। आटा मैंने गूंद के रखा हुआ था। अब हम आटे की रोटियाँ बेल ले रहे हैं। इसमें बीच में मैंने घी लगा दिया। घी लगाने से हमारे पराठे जो है वो सॉफ्ट बनते हैं। और ये देखिए मैंने paneer mix veg paratha का ज़्यादा मसाला लिया है। दो चम्मच बड़ी वाली भर करके मैंने सारा मसाला इसमें डाल दिया है और धीरे धीरे करके देखिए इसको हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए ऐसे करके हम इसको फोल्ड कर ले रहे हैं। हल्के हाथ से मैं इसको दबा रही हूँ क्योंकि सब्जियाँ पड़ी हैं तो थोड़ा लिक्विड भी हो सकता है। धीरे धीरे करके देखिए मैं बिल्कुल धीरे धीरे हाथ से अब मैं पराठे को बेल ले रही हूँ। ये देखिए मैंने बिल्कुल धीरे धीरे करके बेल लिया है। अब मैंने इसको तवे पे डाल दिया है और अब हम इसको धीरे धीरे करके सेक ले रहे हैं। आप चाहे तो देसी घी में या रिफाइंड में जिसमें चाहे उसमें इसको डाल करके आप सेक सकते हैं। ये देखिए मैं अच्छे अच्छे करके दबा दबा करके सेक रही हूँ। बच्चों के स्कूल के टिफ़िन के लिए, ब्रेकफास्ट के लिए एक बहुत ही अच्छा नाश्ता है ये। ये देखिए इसको मैं दबा रही हूँ थोड़ा सा। ये देखिए इसमें पनीर जो है थोड़ा थोड़ा सा बाहर आ रहा है। Paneer mix veg paratha जो है ना खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग बनता है और इसको अपने घर में एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा क्योंकि ये जो पराठे हैं ये बहुत झटपट से बन जाते हैं। कभी-कभी हमको समझ में नहीं आता है कि हम मॉर्निंग में जल्दी में क्या बनाएं, तो हमारे पास सब्जियां तो रहती हैं, तो पनीर ना हो तो हम सब्जियां डाल करके भी बना सकते हैं। ये देखिए हमारे paneer mix veg paratha बन करके तैयार है। इसको मैंने मेयोनीज से सर्व करा है। देखिए मैं भी आपको खा के बताती हूँ हमारा पराठा कैसा बना है। देखिए मसाला तो इसमें ओवरलोड है। ये देखिए मैंने मेयोनीज में लगाया।